नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Maharashtra से बड़ी खबर है, Maharashtra में उपचुनाव की जंग शुरू हो चुकी है। इन सब के बीच raj thackeray की पार्टी मनसे ने BJP को समर्थन देने की घोषणा कर दी है। ये एमवीए के लिए बहुत बड़ा झटका है। जिस तरीके से मनसे ने BJP को समर्थन देने की घोषणा की है और BJP जोर शोर से चुनाव प्रचार में जुट चुकी है। आपको ये बता दें कि Maharashtra की पुणे की दो विधानसभा सीटें हैं, चिंचवाड़ और कस्बा विधानसभा सीट, जहां उपचुनाव होने हैं और मनसे अध्यक्ष raj thackeray ने कस्बा और चिंचवाड़ के उपचुनाव में BJP को समर्थन देने की घोषणा कर दी है। Maharashtra में कस्बा विधानसभा उपचुनाव के लिए BJP उम्मीदवार को अपना समर्थन देने की घोषणा मनसे की ओर से की गई है। BJP ने हेमंत रसाने को कस्बा सीट से चुनावी मैदान में उतारा है। हेमंत Congress उम्मीदवार रविंद्र धंगेकर के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, जो पहले मनसे के साथ थे और मनसे के टिकट पर वो 2009 के विधानसभा चुनाव में अच्छा प्रदर्शन उन्होंने किया था, लेकिन अब मनसे ने BJP को समर्थन देने की घोषणा कर दी है। यही वजह है कि एनसीपी की ओर से मनसे पर तंज कसा गया है। एनसीपी के पुणे शहर के जो अध्यक्ष हैं प्रशांत जगपात, उन्होंने आलोचना करते हुए ये कहा है कि अब यही पार्टी BJP को समर्थन देने जा रही है, जो पार्टी अब तक BJP के खिलाफ चुनावी मैदान में पुणे में उतरती थी, लेकिन अब मनसे ने अपना उम्मीदवार चुनावी मैदान में नहीं उतारा है और BJP को ही समर्थन देने की घोषणा इस उपचुनाव में उनकी तरफ से की गई है। दो विधानसभा सीटें हैं पुणे की, चिंचवाड़ और कस्बा, दोनों ही BJP की सीटें थी, लेकिन अब इन पर उपचुनाव हो रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि क्या मनसे और BJP का जो गठबंधन है वो दरअसल एमवीए को हरा पाएगा या नहीं। क्या एक बार फिर BJP अपनी सीटें बरकरार रखने में कामयाब हो पाएंगी, ये बड़ा सवाल है। लेकिन कहीं ना कहीं आरोप प्रत्यारोप का दौर Maharashtra के पुणे में अब शुरू हो चुका है। जिस तरीके से इन उपचुनावों के लिए चुनाव प्रचार चल रहा है, बता दें कि मनसे ने मंगलवार को ये घोषणा की है कि वो BJP को इन उपचुनाव में समर्थन करेगी। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि हिंदुत्व और विकास के मुद्दे को प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाने वाली एकमात्र पार्टी जो है वो सिर्फ BJP है। जिसके बाद स्थानीय BJP नेताओं ने स्थानीय मनसे नेताओं के साथ बैठक भी की है। BJP ने एक बयान में ये साफ तौर पर कहा है कि मनसे के समर्थन ने कस्बे में BJP उम्मीदवार को और अधिक ताकत प्रदान की है और अधिक मजबूत बना दिया है। BJP के चुनाव प्रभारी पूर्व मेयर मुरलीधर मोहोल ने भी इसका समर्थन करते हुए मनसे को धन्यवाद किया है। तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में जो मनसे का समर्थन है BJP को, ये BJP को एक बड़ी चीज पुणे में दिला सकता है। ये उम्मीद जाहिर मनसे की ओर से भी की गई है। क्योंकि पुणे वो जगह है जहां पर अब तक raj thackeray की पार्टी महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना BJP के खिलाफ चुनावी मैदान में उतरी है, लेकिन अब मनसे ने BJP को ही समर्थन देने की घोषणा कर दी है और ये इस वजह से भी अहम है क्योंकि आने वाले वक्त में Maharashtra में मुंबई महानगर पालिका के चुनाव होने हैं, जो कि विधानसभा चुनाव से कम नहीं है। उसको लेकर लगातार जोरों शोरों पर तैयारियां चल रही हैं और सबकी निगाहें इस बात पर टिकी हुई हैं कि आखिर पुणे में जो उपचुनाव होगा उसमें मनसे और BJP के गठबंधन का क्या नतीजा देखने को मिलेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो गठबंधन है ये ये तय करेगा कि अगर मुंबई महानगर पालिका में भी इस तरीके का गठजोड़ देखने को मिलता है तो एमवीए uddhav thackeray खासतौर पर और एनसीपी चीफ sharad pawar के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। Congress पार्टी के लिए ये बड़ा झटका हो सकता है। तो कहीं ना कहीं तैयारियों में BJP भी जुटी हुई है। मनसे अध्यक्ष raj thackeray ने कस्बा और चिंचवाड़ के उपचुनाव में BJP को समर्थन देने की घोषणा की है, जिस पर पूरे राज्य का ध्यान अब कहीं ना कहीं टिक गया है। जैसा कि हमने आपको बताया कि बीएमसी के भी चुनाव हैं, तो ऐसे में ये गठबंधन, ऐसे में ये जो साथ है BJP और मनसे का, कि ये क्या रंग लाएगा, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। दरअसल पार्टी की ये प्रथा है कि मनसे किसी भी उपचुनाव सीट के लिए उम्मीदवार कभी भी चुनावी मैदान में नहीं उतारती है। मनसे ने कस्बा और चिंचवाड़ में उम्मीदवार खड़े किए बिना BJP के समर्थन में अपनी ताकत बढ़ाने का फैसला किया है। सांसद गिरीश बापट के अस्वस्थ होने के चलते जो प्रचार था BJP का वो नहीं हो पा रहा था, जिसके चलते BJP को काफी टेंशन जो है वो कस्बा और चिंचवाड़ में जो उपचुनाव होने हैं उसमें सता रही थी कि किस तरीके से दरअसल BJP को वोट बैंक हासिल होगा। लेकिन अब raj thackeray के मदद का ऐलान करने के बाद जाहिर तौर पर BJP के जो उम्मीदवार हैं कस्बा से हेमंत रासाने और साथ ही चिंचवाड़ से अश्विनी जगपात के चेहरे पर जाहिर तौर पर एक मुस्कान जरूर आई होगी जिस तरीके से मनसे ने अपना समर्थन देने का ऐलान किया है। आपको ये बता दें कि पुणे की ये दो विधानसभा सीटें हैं, चिंचवाड़ और कस्बा विधानसभा सीट, जहां उपचुनाव होने हैं। 26 जनवरी 2023 को यहां उपचुनाव होंगे। 2 मार्च को वोटों की गिनती होगी। चिंचवाड़ और कस्बा दोनों सीटें BJP विधायकों के निधन के बाद खाली हुई हैं। BJP ने मुक्ता तिलक के परिवार के सदस्यों पर हेमंत रसाने को चुना और तिलक परिवार ने पार्टी की टिकट से वंचित होने पर निराशा भी जाहिर की है, लेकिन उनकी तरफ से ये जरूर कहा गया है कि वो BJP के लिए अपना काम जारी रखेंगे। वही बात अगर maha vikas aghadi की की जाए, यानी uddhav thackeray, एनसीपी और Congress पार्टी की की जाए, तो आ, सीट बंटवारे की व्यवस्था के मुताबिक कस्बा सीट पर Shiv sena के साथ एनसीपी जो है वो चुनाव लड़ रही है। पार्टी ने धंगेकर को चुनावी मैदान में उतारा है। उन्होंने 2009 में मनसे के उम्मीदवार के रूप में कस्बा से विधानसभा चुनाव लड़ा था और BJP के वरिष्ठ नेता गिरीश बापट को टक्कर दी थी। एनसीपी और uddhav thackeray के नेतृत्व वाली Shiv sena ने धंगेकर को अपना समर्थन दिया है, लेकिन अब मनसे और BJP के इस गठजोड़ से, इस गठबंधन से एनसीपी और maha vikas aghadi तिलमिलाई हुई है। यही वजह है कि लगातार एनसीपी इस साथ की आलोचना कर रही है और मनसे के BJP को समर्थन देने पर भी एनसीपी ने इसकी आलोचना की है। उनकी तरफ से ये कहा गया है कि ईडी के इशारे पर बातूनी तोते अब नाचने लगे हैं, यानी किस तरीके से अब कहीं ना कहीं BJP और मनसे के इस गठबंधन पर अब तंज कसा जा रहा है, किस तरीके से maha vikas aghadi परेशान नजर आ रही है। लेकिन Maharashtra की अगर बात की जाए तो आने वाले वक्त में मुंबई महानगर पालिका के चुनाव होने हैं। uddhav thackeray के खिलाफ raj thackeray काफी वक्त से खड़े नजर आए हैं, क्योंकि raj thackeray जो कि uddhav thackeray के चचेरे भाई हैं, आरोप ये उन्होंने लगाया है कि दरअसल जो हिंदुत्व का मुद्दा था पार्टी का, उसको uddhav thackeray ने त्याग दिया और साथ ही Congress और एनसीपी के साथ उन्होंने गठबंधन कर दिया। ये तमाम चीज़ों का जिक्र उनकी तरफ से किया गया है। uddhav thackeray की उन्होंने खुलकर आलोचना की है, लेकिन उसके बाद अब ये Maharashtra में उपचुनाव हो रहे हैं। पुणे की दो विधानसभा सीटें हैं, कस्बा और साथ ही चिंचवाड़, जहां उपचुनाव होंगे। देखना दिलचस्प होगा कि ये जो साथ है मनसे और BJP का, ये क्या रंग Maharashtra में लेकर आता है, क्योंकि पहले ही बीएमसी चुनाव के लिए जो Eknath Shinde की पार्टी है उसने BJP को समर्थन देने का ऐलान कर दिया है, लेकिन उसके बाद बीएमसी में आखिर नजारा क्या होगा, किसकी टक्कर होगी, किसके बीच मुकाबला होगा, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन Maharashtra के पुणे में दो विधानसभा सीटों के ये नतीजे जो कि 2 मार्च को सामने आएंगे, ये काफी कुछ आने वाले वक्त में Maharashtra की राह, Maharashtra की दिशा तय करने वाले हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।